मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव आज सुबह सागर जिले के बरोदिया नोनागिर गांव पहुंचे। उन्होंने यहां पीड़ित परिवार से मुलाकात की और उनका मनोबल बढ़ाया। सीएम मोहन यादव को देख दलित परिवार रोने लगा। सीएम ने यहां परिवार का ढांढस बंधाया। उन्होंने परिवार के बीच बैठकर उनकी बात भी सुनी। यहां सीएम मोहन यादव के साथ कई मंत्री भी मौजूद रहे। बता दें कि राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह से लेकर कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जीतू पटवारी पीड़ित के गांव पहुंचे थे। उन्होंने दलित पीड़ित परिवार की राहुल गांधी से मोबाइल फोन पर बातचीत भी करवाई थी, जिसके बाद आज सीएम मोहन यादव यहां पहुंचे और उन्होंने पीड़ित परिवार से मुलाकात की और उन्होंने यहां पर दलित पीड़ित परिवार की गुहार सुनते हुए पुलिस चौकी बनवाने का भरोसा जताया।
मुझे बड़ा दुख है, घटना है, परस्पर ऐसी घटना न हो, हम सब प्रयास भी करेंगे, लेकिन ये बड़े दुख की बात है, घटना घटी है और राज्य की सरकार पीड़ित परिवारों के साथ है। मैंने कहा कि यहाँ माननीय विधायक जी ने भी कहा, बाकी लोगों ने कहा कि यहाँ बार बार घटना हो रही है तो पुलिस की चौकी का इंतजाम कर दें, तो हम निश्चित रूप से इस गांव में पुलिस चौकी का इंतजाम करेंगे और पुलिस प्रबंधन ऐसा करेंगे कि दोबारा ऐसी घटना न हो। और परिवार के बड़े बूढ़ों की दृष्टि से भी इस बारे में कोई ऐसा विश्वास खड़ा करा जाएगा कि आखिर ये ऐसी जान माल की घटना होना ये बहुत बड़ी बात होती है। मैं दुख की इस घड़ी में शोकाकुल परिवार के साथ भी हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इस कठिन दौर से परमात्मा उनको बाहर लाएगा। हम सब उनके साथ हैं और यथायोग्य जो ज़रूरत है, जैसी इस घटनाओं में सहायता लगती है, सरकार उनके साथ रहेगी।
राहुल गांधी ने सवाल उठाए, की बात कराई।
अब मैं तो इस मामले में निष्पक्ष हम जांच कर रहे हैं और ख़ास करके कांग्रेस से भी कहूँगा कि ऐसी जब दुखद घटना होती तो इसमें राजनीति न करें।
सीएम साहब दोनों ही आपराधिक मामलों में लिप्त हैं, उसके बावजूद आपका आना क्या ठीक है यहाँ?
जिसकी जिस जिस भी देखो भाई, मेरा ऐसा कहना है, ये घटना जब भी होती है तो पीड़ित पक्ष का मन में आहत होता है, एक मौत हो गई, दो मौत हो गई, तीसरी मौत हो रही है, और ऐसे में ना आने के बारे में आप बता दो। सरकार की संवेदनशीलता भी कोई चीज़ है कि नहीं? इसलिए स्वाभाविक रूप से पीड़ित पक्ष का हिम्मत बढ़ाना, उनकी हिम्मत के लिए सरकार साथ खड़ी है, ये विश्वास जगाना और कोशिश करेंगे दोबारा ऐसी घटना ना हो, क्योंकि घटना तो आपस में हो रही है, पार्टी सरकार नहीं है, सरकार सबके साथ खड़ी है, लेकिन सरकार ये प्रयास करेगी ऐसी घटना दोबारा ना हो।